Hello everyone, welcome to Lakshya Airforce. First question है, एक वस्तु को वर्टिकली ऊपर की तरफ यू वेलोसिटी से फेंका गया, इसके द्वारा फिफ्थ और सिक्स सेकंड में चले हुई डिस्टेंस इक्वल है, ठीक है, तो फिर जो इनिशियल वेलोसिटी है उसका वैल्यू क्या होगा। देखो इस तरह का क्वेश्चन अब एयरफोर्स में भी और नेवी में बहुत पूछे जाने लग गया है, तो आप इसको अभी तक कैसे करते थे मुझे नहीं पता, लेकिन आज के बाद अगर इस तरह का क्वेश्चन आया, दो सक्सेसिव आपको दिए जाएँगे सेकंड, उनमें चली गई डिस्टेंस इक्वल है, तो समझ लो आपको बोनस मिल गया। क्यों? क्योंकि जो आपका कह सकता है छठवां या सातवें सेकंड में चली दूरी बराबर है, नौवें या दसवें सेकंड में कुछ भी हो सकता है, आपको जो पहला वाला सेकंड होगा उसमें जी का गुणा कर देना है, मेरा राइट आंसर। जैसे पाँचवा सेकंड था तो पाँच में हमने जी का नाइन पॉइंट एट का गुणा कर दिया, फोर्टी नाइन आंसर। अब कहोगे सर आप हमें फिजिक्स रटवा रहे हो, रटवाता मैं कभी नहीं हूँ, हमेशा पहले कॉन्सेप्ट बताता हूँ। तो देखो कॉन्सेप्ट क्या है, कभी भी सक्सेसिव टर्म्स का क्वेश्चन आएगा कि पाँचवें और छठे में जो डिस्टेंस है वो इक्वल है, तो हमें ये केस समझना है कि अगर कोई बॉल है, ठीक है, कोई वस्तु है, अगर ऊपर हमने फेंकी, ठीक है, तो मैक्सिमम हाइट पे पहुँचने से एक सेकंड वाला जो फिफ्थ सेकंड होगा, जैसे ये वस्तु हमने फेंकी तो जो मैक्सिमम हाइट जो ये अंडरस्टूड अंडरस्टूड होता है, अगर सक्सेसिव दो सेकंड दिए गए हैं तो मतलब पांचवा ये वाला होगा, मतलब मैक्सिमम हाइट पे पहुँचने वाला, और जो मैक्सिमम हाइट पे पहुँच के जो नेक्स्ट होगा उसमें जो ट्रैवल डिस्टेंस होती हैं वो इक्वल होती हैं, ठीक है। तो इस तरह का क्वेश्चन आ जाए तो अंडरस्टूड है कि ये फिफ्थ सेकंड है, ये वही है जो लास्ट में मैक्सिमम हाइट तक पहुँचने में जो एक सेकंड लास्ट में लिया गया वही, तो ये डिस्टेंस ये वाली होंगी। आप सोच लो किस वेलोसिटी से फेंके के ऊपर पाँच सेकंड में पहुँच जाए, ऑब्वियसली फोर्टी नाइन से। क्यों? अगर नहीं पता है तो वी बराबर क्या होता है, वी बराबर होता है यू, ऊपर जा रहा है तो माइनस का जी टी, अब वी मतलब ऊपर पहुँच गया मतलब वी तो जीरो हो गया, फाइनल वेलोसिटी मैक्सिमम हाइट पे जीरो होता है, तो यू बराबर जी टी, जी का मतलब नाइन पॉइंट एट, क्योंकि क्वेश्चन में दिया हुआ था नाइन पॉइंट एट इसलिए नाइन पॉइंट एट रखा, नहीं दस रखे तो पचास आता, इंटू पाँच सेकंड में पाँच सेकंड लगे हैं सबसे ऊपर पहुंचने में, तो हमारा आंसर हो गया। इसको जब डेसिमल खत्म करेंगे तो ये दो से कटा और ये फोर्टी नाइन। तो मैंने आपको क्या किया कि मैंने आपको अच्छे से समझा दिया कि ये कौन सा केस है, स्पेशल केस है, तो आपको इतना नहीं करना है। अब कभी भी आपसे कहे कि नौवें और दसवें सेकंड में चली गई ट्रैवल डिस्टेंस इक्वल है, तो नौवां उठाओ जी से गुणा कर दो। जब कोई वस्तु एक सर्कुलर पाथ में मोशन करती है, वृत्ताकार मार्ग में गति करती है, तो उस पर लगने वाला फोर्स जो होता है वो कोई वर्क डन नहीं करता है, ठीक है। क्यों वो वर्क डन जीरो क्यों होता है ये पूछा गया है। आपने पहला ऑप्शन देखा वस्तु का विस्थापन जीरो है, तो आप 90% लड़का इसमें जल्दबाजी में वही मार्क कर देगा, जबकि वो क्वेश्चन को ध्यान से नहीं पढ़ेगा। मेरी कोशिश यही है कि आपको एग्ज़ाम के लिए अवेयर करूँ कि किन चीज़ों में आपको, अ, कहाँ पे गलती होने के चांसेस हैं। क्यों? क्योंकि जो वर्क डन होता है वो क्या होता है, फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट, ठीक है, फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट। अब आप क्या सोचने लगो कि, कि वृत्ताकार मार्ग है तो डिस्प्लेसमेंट यहाँ से शुरू हुई और यहीं पे फिर आ गई, तो विस्थापन होता है initial fine point minus final point, तो वही पॉइंट है, मतलब विस्थापन जी, क्योंकि डिस्प्लेसमेंट जीरो है इसलिए ये वर्क डन जीरो होगा, जो कि यहाँ पे गलत हो जाएगी अप्रोच, क्योंकि उसने ये तो कहा नहीं है कि वृत्ता मार्ग, वृत्ताकार मार्ग में गति करती है, ये तो नहीं कहा है कि एक चक्कर पूरा लगा लिया है उसने। तो यहाँ पे जो राइट आंसर होगा वो कौन सा होगा, सी।
कि जो फोर्स होगा आपका, जो अब, अब आपको पता है कि सेंट्रीपिटल फोर्स लगता है कहाँ, सर्कुलर मोशन में अगर कोई वस्तु है वो गति कर रही है तो केंद्र की तरफ फोर्स लगता है, यानी कि फोर्स का जो डायरेक्शन है वो सेंटर की तरफ है और वेलोसिटी इधर जैसे जिधर की तरफ वो मूव कर रही है डिस्प्लेसमेंट उधर की तरफ होगा। मतलब इसका जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा, क्योंकि वर्क डन होता है फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट का डॉट प्रोडक्ट, यानी कि एफ डी कॉस थीटा। अब आपको पता है कि फोर्स और डिस्प्लेसमेंट दोनों परपेंडिकुलर हैं, नब्बे का कोण बना रहे हैं और कॉस नब्बे का मान जीरो होता है, इसलिए कोई वर्क डन नहीं किया जाता है। इसका आंसर ये वाला सही होगा कि बल और विस्थापन परस्पर लंबवत होते हैं, both are perpendicular to each other, ना कि ये वाला। ये कब हो सकता था, जब पूरा एक चक्कर। और एक बात और बताऊं, विस्थापन ऐसा फिनोमिना है जो एयरफोर्स इससे बहुत प्यार करता है। एक बार एयरफोर्स ने पूछा था कि डिस्प्लेसमेंट और डिस्टेंस, डिस्प्लेसमेंट और डिस्टेंस का रेशियो हो सकता है, ऑप्शन था एक, एक से बड़ा, सदैव एक से छोटा, या ऐसे ऑप्शन थे। तो मैं आपको बताऊं कि जैसे एक पॉइंट ए है, दूसरा पॉइंट बी है, तो वहाँ की जो डिस्टेंस है, ठीक है, तो डिस्टेंस हमेशा ग्रेटर देन होती है डिस्प्लेसमेंट से, विस्थापन से। विस्थापन शॉर्टकट होता है, विस्थापन क्या होता है, शॉर्टकट। जैसे एक सेमी सर्कल है तो यहाँ से ए से बी तक जो डिस्टेंस है आपकी वो ये है, कितनी है, पाई आर, पूरी टू पाई आर होती है तो आधी पाई आर. लेकिन जो शॉर्टकट है वो कौन सा है, ये शॉर्टकट कितना है, टू are. तो आप देख रहे हो पाई आर का मतलब three point one four R और टू are, तो आपको पता है कि डिस्टेंस हमेशा बड़ी होती है, याद रखना डिस्टेंस ऑलवेज ग्रेटर देन विस्थापन। तो अगर विस्थापन बटे अगर दूरी का रेशियो कभी पूछा जाए तो क्योंकि दूरी हमेशा बड़ी होती है इसलिए ये हमेशा सदैव एक से कम होगा, एक से कम होगा। ठीक है, क्वेश्चन ध्यान से पढ़ना। अगर पूछा गया है दूरी बटे विस्थापन का रेशियो, दूरी बटे विस्थापन, तो दूरी हमेशा विस्थापन से बड़ी होगी, तो ये रेशियो हमेशा एक से बड़ा हो सकता है और एक भी हो सकता है। हो सकता है विस्थापन और दूरी बराबर हो तब तो वो एक हो जाएगा, लेकिन इस कंडीशन में ये पूछा जाता है ऑलवेज एक से कम, मतलब एक तो दोनों कंडीशन में हो ही सकता है। अगर डिस्प्लेसमेंट और डिस्टेंस इक्वल है तो एक तो हमेशा होगा, लेकिन ऐसे पूछा जाएगा क्या नहीं हो सकता है। ठीक है, तो अगर ऊपर विस्थापन है और नीचे दूरी है तो वो एक से बड़ा नहीं हो सकता है, हमेशा एक से कम होगा। भारहीन डोरी एक भारहीन तथा घर्षणहीन घिरनी से गुजरते हुए एम वन और एम टू मास के दो गुटकों को लटकाए हुए है। निकाय का त्वरण यानी कि एक्सेलरेशन उसमें हो रहा है जी बाई एट, तो उनके मासेस का रेशियो क्या होगा। अब इसको मैं फिगर बना के पूरा घिरनी बना के ऐसे लटका के नहीं बताऊंगा, मैंने आपको इसकी ट्रिक भी बताई है और कॉम्पिटेटिव एग्जाम में अगर डायरेक्ट वो याद होगी तो आप टाइम सेव कर पाओगे। मैं करा चुका हूँ, लेकिन बस अब रिवीजन करा रहा हूँ, एक दो क्वेश्चन रिवाइज भी करा देता हूँ। तो इसमें मैंने क्या बताया था, ए इज इक्वल टू ऊपर उन मासेस का सब्सट्रैक्ट करके लिखो, नीचे उन मासेस को ऐड कर दो और यहाँ पे आप जी, ठीक है। अब जो ए है वो एक्सेलरेशन कितना है, जी बटे एट, तो ए की जगह पे जी बटे एट लिखेंगे तो ये जी से जी कट जाएगा, क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तो एम वन और एम टू का रेशियो आ जाएगा नौ अनुपात सात। अब आपको नहीं पता है कि कैसे मल्टीप्लाई करना है तो सीधा आपको क्या देखना था, जी बाई एट था, मतलब आपको इधर लिखना था एक बटे आठ ऊपर हमें मासेस को सब्सट्रैक्ट करके लिखना है, नीचे मास को सम करके लिखना है, उनका रेशियो निकालना है, गुणा करो तो इधर हो जाएगा M one plus M two is equal to eight M one minus eight M two, ठीक है। तो एम वन उधर जाएगा तो एट एम वन में से एक एम वन घट जाएगा तो सेवन एम वन बराबर ये आठ इधर आके जुड़ जाएगा तो नाइन एम टू, तो एम वन एम टू का रेशियो क्या आएगा, नौ अनुपात सात आएगा, ठीक है। अब किसी को लग रहा होगा कि यार ये क्या बता रहे हैं, तो भाई कॉन्सेप्ट बहुत अच्छे से करा चुका हूँ, जो पुराने बच्चे हैं उनको पता होगा कि ये क्वेश्चन मैंने कितने अच्छे से घिरनी बना के पूरा समझाया था, दो, जो दो इक्वेशन बनी थी दोनों को सॉल्व करके। लेकिन आपको वो नहीं है पूरा वहाँ पर डेकोरेट नहीं करना है, आपको रफ वर्क में और भी मैथ्स भी करनी है। तो कुछ ऐसी टेक्निक्स हैं जिनसे ग्रुप एक्स एग्जाम बहुत ईजिली क्लियर करा जा सकता है।
एक स्प्रिंग को एस दूरी तक खींचने में पोटेंशियल एनर्जी 10 जूल है। अगर स्प्रिंग को एस दूरी और खींचा जाए, एस दूरी तक और खींचा जाए, तो फिर आवश्यक जो जूल में कितनी एनर्जी होगी, जो पोटेंशियल एनर्जी कितनी नीडेड होगी। तो देखो यहाँ पे मैंने कल आपको बताया भी था, आज क्वेश्चन लेके समझा भी दे रहा हूँ कि अगर और बात करी गई है तो मतलब पहले जो डिस्टेंस थी वो एस, आपको पता है कि जो क्या होती है पोटेंशियल एनर्जी स्प्रिंग के लिए, हाफ स्प्रिंग का कांस्टेंट और एक्स स्क्वायर, मतलब जिस दूरी तक वो खींचा गया है उसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, ठीक है। तो अगर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है तो पहले हमारा 10 जूल था और अब हमें फाइंड करना है कितना होगा। अब बराबर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल उसके स्क्वायर के होता है, तो पहले हम एस दूरी तक खींच रहे हैं तो मतलब एस का स्क्वायर, अब कितना खींच रहे हैं एस और, मतलब पहले एस थी अब एस और मतलब अब टू एस हो गई, और टू एस का वर्ग करेंगे तो फोर एस स्क्वायर हो जाएगी, तो फोर एस स्क्वायर से एस स्क्वायर कट गया तो एक्स का मान कितना आ जाएगा चालीस, यानी कि चार गुना। बाकी मैंने करके बताया आपको, बस एक बता दिया कि इस तरह से एक तो क्वेश्चन नॉर्मल आता है कि पहले इतना खींचा गया तो इतना था, अब इतना खींचा गया तब कितना होगा, तो नॉर्मली एक्स स्क्वायर से, लेकिन कितना और खींचा गया तो मतलब अब टू एस खींचा गया, ठीक है। बाकी आप समझदार हो, ये कल भी बता दिया था मैंने, अब इसको ध्यान से समझना।
यदि एक वस्तु किसी वुडन एक टुकड़ा है उसमें तीन सेंटीमीटर तक पेनिट्रेट करती है तो अपना आधा वेलोसिटी खो देती है, तो विराम में आने से पहले मतलब रुकने से पहले वो कितना और चलेगी, पहले तीन सेंटीमीटर डिस्प्लेसमेंट हुआ तब उसने अपना आधा वेलोसिटी खो दिया, मतलब अब बिल्कुल वो भी आधा खोने में और फर्दर कितना चलेगी। तो देखो इसको मैं बिल्कुल ईजी भाषा में समझाऊँ और इस पर स्टार मार्क कर लेना, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। इसी टाइप के क्वेश्चन एयरफोर्स में पूछे जाते हैं, यही क्वेश्चन वो होते हैं जो गेम चेंजर होते हैं, यही क्वेश्चन होते हैं जो टर्निंग पॉइंट मेरिट में आपको ला सकते हैं। तो देखो पहले उसमें काइनेटिक एनर्जी सबसे पहले उस वस्तु में कितनी होगी, हाफ एम वी स्क्वायर. जब तीन सेंटीमीटर उसमें डिस्प्लेसमेंट हो गया, तीन सेंटीमीटर वो अंदर उसमें धंस गई वस्तु, तो फिर अब वेलोसिटी कितनी रह गई, हाफ, तो काइनेटिक एनर्जी कितनी हो जाएगी, वेलोसिटी की जगह पे आधा लिखेंगे उसका स्क्वायर, तो ये कितनी हो जाएगी आपके एक बटे चार एम वी स्क्वायर, एक बटे चार और हाफ एम वी स्क्वायर बची, अब आपको समझ में आ रहा होगा ये आपकी फाइनल और ये इनिशियल काइनेटिक एनर्जी है। तो जो तीन सेंटीमीटर पेनेट्रेट करने में जो काइनेटिक एनर्जी में चेंज हुआ वो कितना हुआ आपका एक बटे चार के, और ये इनिशियली कितना था के, तो के माइनस एक बटे चार करोगे तो तीन बटे चार के हुआ। यानी कि इतना ही जिसने समझ लिया समझ लो क्वेश्चन हो गया। इतना समझने में फोकस बहुत अच्छे से करो। वेलोसिटी आधा खो देना मतलब आधा बचा, यानी कि जो जो काइनेटिक एनर्जी बची वो दो का वर्ग करेंगे चार, यानी कि एक बटे चार जो इनिशियली थी उसकी एक बटे चार बची, जो चेंज हुआ काइनेटिक एनर्जी में वो एक माइनस एक बटे चार मतलब तीन बटे चार हुआ। तो तीन, अब हम इसमें ती, तीन बटे चार का चेंज होने में अगर हमारा तीन सेंटीमीटर उसने पेनिट्रेट करा तो अब एक तीन बटे चार, चार में से तीन खर्च हो गई, कितनी बची एक बटे चार बची, तो एक बटे चार बचने में कितना एक्स, यही तो हमें निकालना है, और फर्दर कितना जाएगी। तो अगर इतनी काइनेटिक एनर्जी लॉस्ट हुई है तो इतना पेनिट्रेट किया, तो जितनी बची है काइनेटिक एनर्जी उतना लॉस्ट होने में कितना पेनिट्रेट करेगा, इसको यूनिटरी मेथड से लगा दो। अगर ये तीन से तीन कट जाएगा तो एक बटे चार बराबर एक आ जाएगा। तो यूनिटरी मेथड से हमारा एक सेंटीमीटर, सबसे सिंपलेस्ट अप्रोच मैंने आपको बताई है। और इसकी एक बार मैंने ट्रिक भी बताई थी जिसमें डायरेक्ट एक आया था, कैसे, उसमें बहुत सारे बच्चों ने जो ऑब्जेक्शन उठाया था कि सर ये नहीं, तो मैंने उसमें बताया भी था जब मैंने इसको ट्रिक से कराया था कि ये मैं ट्रिक बता रहा हूँ इस तरह के क्वेश्चन की, लेकिन क्योंकि मुझे अगर आप लोग जो चीज़ पे ऑब्जेक्शन करते हो तो मैं नेक्स्ट वीडियो में उसको आपको ईजी वे में बताने की कोशिश करता हूँ। तो ये भी वे कोई टफ नहीं है, बस इसको आप जल्दी कर सकते थे।
समान लेंथ और समान मटेरियल की दो रॉड है, उनका एक सिरे में दूसरा सिरा जोड़ दें तो फिर हीट 12 सेकंड में एक सिरे से दूसरे में पहुँच पाती है, लेकिन अगर उन्हें पैरेलल जोड़ दें तो फिर हीट कितना टाइम लेगी एक सिरे से दूसरे सिरे में पहुँचने में। बेसिकली क्वेश्चन क्या है कि एक रॉड है एल लेंथ की, उसी में उस ए, दूसरी रॉड है उसी का सिरा ऐसे जुड़ा है उसमें, तो यहाँ से ए से बी पे पहुँचने में वो 12 सेकंड ले रही है हीट, लेकिन जब उसके पैरेलल वो जोड़ देंगे, ठीक है, जब दूसरी रॉड को यहाँ पे, तो इसका एक सिरा दूसरे में जुड़ा था, लेकिन सेकंड कंडीशन ये दी है कि उस रॉड में पैरेलल हम दूसरी रॉड जोड़ दें तो अब यहाँ से यहाँ तक जो हीट होगी वो ट्रांसफ़र कितना टाइम लेगी, तो ये क्वेश्चन है। तो आप एक बात बताओ, जो क्यू होता है वो क्या होता है, के ए डेल्टा टी बटे एल। अब सेम मटेरियल की है तो के दोनों के लिए सेम होगा, आपका क्यू सेम है क्योंकि कहा है समान ऊष्मा संचरण। तो अगर यहाँ से हम टी देखें तो जो टी है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो, एल इधर आएगा, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है एल बटे ए के। बस यही हमें समझना था। अब एक चीज़ और छोटी सी समझनी है कि पहले रॉड ऐसी थी, एक में एक जुड़ी थी, अब दूसरी कंडीशन में उसके नीचे एक जुड़ी है, मतलब ये वाली उसके नीचे जुड़ी है, मतलब अब की बार लंबाई आधी हो जाएगी और एरिया डबल हो जाएगा, क्योंकि पहले ये था एरिया इतना, अब उसके नीचे वो जुड़ गई, मतलब एरिया डबल हो गया। एरिया कितना हो गया, टू ए हो गया। यानी कि जो टी डैश होगा उसमें लंबाई तो आधी रह जाएगी लेकिन एरिया डबल हो जाएगा। तो अब इसे कैसे लिख सकते हैं, टी डैश बटे टी इज इक्वल टू, आप इसको जब
लेंथ आधी हुई है, एरिया डबल हुआ है, पहले लेंथ एल थी, एरिया ए था, तो पहली का गुणा चौथी में होता है, मतलब एल बाई टू का गुणा हो जाएगा ए में और आपका टू ए का गुणा हो जाएगा एल में। तो यहाँ से एल से एल कट गया, ए से ए कट गया, तो एक बटे चार आया, एक बटे चार। तो यहाँ से अगर हम टी डैश निकालेंगे तो टी बाई फोर हो जाएगा, क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तो टी डैश हो जाएगा टी बाई फोर, टी था बारह, बारह बाई फोर मतलब तीन सेकेंड अब की बार लगे हैं। एक सिंपल पेंडुलम है, सरल लोलक है, उसका टाइम पीरियड टी है। अगर उस लोलक की लंबाई इक्कीस प्रतिशत बढ़ा दी जाए तो उसका टाइम पीरियड पे कितना परसेंट का चेंज होगा। तो देखो अब क्या है कि हमने तो ऐसे सवालों के लिए बस एक ही आपको रामबाण दिया है और वही रामबाण अगर आप परीक्षा में चलाओगे तो आप एकदम लक्ष्य को भेद पाने में ज़रूर सफल रहोगे। लेकिन इसको इम्प्लीमेंट कर पाना एक बड़ा चैलेंज है, क्योंकि आप इसमें 21 रखना चाहोगे तो 21 प्लस 21 यानी कि बहुत आ रहा है, 21 दूनी बयालीस पचास के अराउंड आ रहा है। तो हमें क्या समझना है कि एक रिलेशन होता है टाइम पीरियड में, क्या होता है, T is equal to two pi under root L बटे जी, यानी कि लेंथ में और उसमें रिलेशन देखें तो time period directly proportional to under root length के, स्क्वायर करोगे तो T square directly proportional to L के, जिस पे स्क्वायर चढ़ा होता है उसका x plus y plus x y बटे हंड्रेड में फॉर्मूले में जिस पे वर्ग होता है उसका वैल्यू इसमें रखते हैं और जिस पे वर्ग नहीं होता है उसका फाइनली वैल्यू रिजल्टेंट उस फॉर्मूले से निकलता है। यानी कि टी का वैल्यू उस फॉर्मूले में रखने पे एल में चेंज मिलेगा, एल में चेंज 21 है, मतलब इन ऑप्शन में से कोई ऐसा उठाओ जो उस फॉर्मूले में रख के हमें 21 दे दे। अब आप देख सकते हो कि जैसे ही हमने 10 उठाया तो 10 प्लस 10 प्लस 10 गुणा 10 बटे हंड्रेड, यानी कि हमारा ये एक बचा, यानी कि 20 और एक 21 आ गया। तो हमें ये इम्प्लीमेंट कर पाना आना चाहिए। जैसे संवेग और गतिज ऊर्जा, क्या रिलेशन होता है, गतिज ऊर्जा डायरेक्टली प्रोपोर्शनल पी स्क्वायर बटे टू एम। तो अगर उसने कहा है संवेग में 10 परसेंट का बढ़ा है तो गतिज ऊर्जा में बताओ, तब तो आप ये लगा दोगे x plus y plus x y बटे हंड्रेड, यहाँ पे दस रख दोगे। लेकिन अगर उसने कह दिया गतिज ऊर्जा तीन सौ परसेंट बढ़ी है तो संवेग बताओ, तो अब इसका दे दिया है और इसका पूछा है, मतलब आप ऑप्शन उठाओ, जो ऑप्शन इस फॉर्मूले में लगाने पे ये दे रहा हो वो हो जाएगा। ठीक है, अब ये तो रही बात। अभी क्या है कि अगर ये बढ़ रहा है, ठीक है, तो अगर घटने वाला क्वेश्चन आ जाए तो माइनस का एक्स माइनस का वाई माइनस का एक्स गुणा माइनस का वाई बटे हंड्रेड, तो घटने वाले में ये ऋण ऋण धन बन जाता है और पूरा ये जो फाइनल आता है वो निगेटिव आए। और फ्रेंड्स मैं आपको बता दूँ अन अकेडमी के बारे में। अन अकेडमी पे डिफेंस के लिए जब आप वहाँ पे सेलेक्ट करोगे, अन अकेडमी का लर्निंग ऐप डाउनलोड करोगे तो डिफेंस कैटेगरी में जाओगे तो वहाँ पे बहुत सारे आपको फ्री कोर्सेज मिलेंगे, ठीक है, और बहुत सारे पेड कोर्सेज भी रहेंगे, ऑल इंडिया क्विज भी होती हैं, बहुत सारी एक्टिविटी होती रहती हैं। तो मेरा सजेशन ये है कि आप अन अकेडमी का लर्निंग ऐप डाउनलोड कर लो, वहाँ पे इंडिया के बड़े-बड़े एडुकेटर, टॉप एडुकेटर वहाँ पे आपको एडुकेट पढ़ा रहे होंगे। तो अगर आप
पेड नहीं खरीदना चाहते हैं तो फ्री कोर्सेज भी बहुत सारे होते हैं, उनको पढ़ सकते हैं। आप जाके अनअकैडमी का लर्निंग ऐप डाउनलोड कर सकते हो और अगर वहाँ पे कोई कोर्स खरीद सक, खरीदो तो मेरा रेफरल कोड यूज कर लेना L A K S H Y A Lakshya one two, ठीक है, L A K S H Y A one two. ये कोड आप जब यूज करोगे तो कोई कोर्स आप खरीदोगे उस पर दस परसेंट का आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
फोटोन टकराने के पश्चात प्रकाश इलेक्ट्रॉन के बाहर आने में लगा समय लगभग कितना है? इस फैक्ट को आप याद रखना, जैसे ये सरफेस है, यहाँ पे अगर फोटोन टकराते हैं तो यहाँ से जो इलेक्ट फोटो इलेक्ट्रॉन का एमिशन होता है उसमें जो टाइम लगता है वो बहुत कम लगता है, लेस टाइम लगता है। ये फैक्ट याद रखना, कितना लगता है, दस की पावर माइनस दस सेकेंड। ये कम समय लगना ही बेसिकली जो होता है वो अगेंस्ट होता है उसके वेव थ्योरी को।
सरल आवर्त गति कर रहे किसी पार्टिकल का टाइम पीरियड टी है, ठीक है, तो माध्य स्थिति यानी कि मीन से आयाम की आधी दूरी तक जाने में लगा समय क्या होगा। देखो ये सवाल आपसे दो तरीके से पूछा जाएगा, ठीक है। जब जैसे कोई है, मान लो मैं यहाँ पे पेंडुलम ही ले लूँ, वो भी एस एच एम करता है, तो जब मीन से स्टार्टिंग करेगा और आधे आयाम तक यानी कि ए बाई टू तक बात करेगा मीन से स्टार्ट करके, ठीक है, तब हम y बराबर ए साइन ओमेगा टी लगाएंगे, जहाँ पे जो विस्थापन है वो कितना है, आयाम का आधा है, यानी कि ए बाई टू यहाँ पे लिखेंगे ए साइन ओमेगा टी। अभी बताऊंगा एक तरीके से और आएगा, ए से एक हटा, इधर एक बटे दो है, जो साइन में कितने का मान होता है, साइन तीस का मान होता है, तो साइन तीस मतलब साइन पाई बाई सिक्स बराबर लिखेंगे साइन ओमेगा टी, साइन से साइन खत्म होगा तो पाई बाई सिक्स आएगा ओमेगा टी, ओमेगा मतलब टू पाई बटे टी इंटू टी, ठीक है, तो टू पाई से एक पाई कटा तो हमारा पाई बाई ट्वेल्व आएगा, कितना आएगा, टी का मान जो है वो टी बटे ट्वेल्व आएगा। अब अगर सवाल में ये कहे कि वो पार्टिकल जो है वो मीन से स्टार्ट ना करके एक्सट्रीम से स्टार्ट करता है, किसी सिरे से स्टार्ट करता है, तब एक्सट्रीम वाले में आंसर हमारा pi by six T by six हो जाएगा। क्यों? क्योंकि एक्सट्रीम वाले केस में आप लगाओगे y बराबर ए कॉस ओमेगा टी, क्या लगाओगे, कॉस ओमेगा टी। अब यहाँ पे ये आधा है, अगर आधे आयाम तक जाता है तो ए कॉस ओमेगा टी। अब कॉस ओमेगा ये होता है एक बटे दो कॉस में कितने का मान होता है, साठ का, साठ का मतलब पाई बाई थ्री, तो पाई बाई थ्री बराबर ओमेगा का मान रखेंगे टू पाई बटे टी इंटू आपका इधर टी, तो ये पाई से पाई कटा तो ये कितना हुआ छः, तो टी का वैल्यू कितना मिलेगा, टी बाई सिक्स। तो अब आप याद रखना अगर ये मीन से जा रहा है, माध्य स्थिति से अगर आधे आयाम की स्थिति में जा रहा है, then answer T by twelve. लेकिन अगर वो, अम, एक्सट्रीम से स्टार्ट कर रहा है तब आधे आयाम तक जा रहा है, तब आंसर टी बाई सिक्स। दोनों ही क्वेश्चंस पूछे गए हैं बहुत सारे एग्जाम में, तो अब आप तैयार रखना।
आज के मॉक टेस्ट में मैंने जितने क्वेश्चंस लिए थे वो उसमें से ये चार पांच क्वेश्चंस रह रहे हैं, आप स्क्रीनशॉट लेके इनको खुद से ट्राई कर लेना। जैसे कि ये तीन क्वेश्चन ये और ये दो क्वेश्चन, क्योंकि अब मुझे यार बहुत तेज़ नींद आ रही है, रात का ढाई बज रहा है और आ, मतलब अब मुझसे बैठा नहीं जा रहा है, बहुत मतलब ये मन कर रहा है कब सो जाएं।
तो आप इनको देख लेना, अगर खुद से कर पाओ तो ठीक है, बाकी कमेंट सेक्शन में बता देना अगर नहीं कर पाओ तो इनको भी मैं नेक्स्ट जो वीडियो रहेगा अपना डे थ्री वाला उसमें इंक्लूड कर लूँगा। बाकी क्वेश्चन इजी हैं, आप ट्राई करना हो जाए तो। Good night.